जब ये फिल्म रिलीज होगी तो पठान, बाहुबली और ट्रिपल आर जैसी फिल्मों का रिकॉर्ड आसानी से तोड़ देगी। अब बात करेंगे कहानी की, तो आपको बता दें कि पिछले पार्ट में सनी पाजी अपनी पत्नी सकीना को लेने के लिए पाकिस्तान गए थे, लेकिन gadar 2 में sunny deol किसी दूसरी वजह से सरहद पार पाकिस्तान का रुख करेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक gadar 2 की कहानी भारत पाकिस्तान लड़ाई के आसपास घूमती हुई दिखाई देगी। utkarsh sharma फिल्म में एक सैनिक का किरदार निभाते हुए दिखाई देंगे, जिनकी जान बचाने के लिए sunny deol पाकिस्तान में एक बार फिर से घुसेंगे। और पाकिस्तान से जुड़े सूत्रों ने पोर्टल को बताया है कि गदर में भारत पाकिस्तान के बंटवारे के आसपास घूमती फिल्म की कहानी में तारा और सकीना की एक लव स्टोरी पिरोई गई है, जिसे दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। लेकिन gadar 2 में साल 1971 में हुए भारत पाकिस्तान के युद्ध को रिक्रिएट किया जाएगा। इसमें तारा सिंह का बेटा जीते यानी utkarsh sharma भारतीय सैनिक का किरदार निभाएंगे और इस वॉर के दौरान जब तारा सिंह का बेटा जीते की जान पर बात आएगी तो वो उसे बचाने के लिए पाकिस्तान जाएंगे। फिल्म gadar 2 की कहानी से लगता है कि डायरेक्टर अनिल शर्मा पिता और बेटे के रिश्ते को बड़े पर्दे पर बखूबी से दिखाने के मूड में हैं। वहीं इससे पहले अनिल बाप बेटे के रिश्ते को फिल्म अपने में भी दिखा चुके हैं, जिसमें sunny deol, धर्मेंद्र और बॉबी देओल ने काम किया था और फिल्म को दर्शकों से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला था। अनिल शर्मा एक बार फिर से यही फॉर्मूला gadar 2 में आजमाने जा रहे हैं और अब देखना यह होगा कि फिल्म की कहानी से वो दर्शकों को रिझा पाते हैं या फिर नहीं। गौरतलब है कि कुछ दिनों पहले gadar 2 के फिल्म सेट से कई तस्वीरें सामने आई थीं, जिसमें sunny deol और amesha patel नजर आए थे और इस फिल्म को एक बड़े स्तर पर तैयार किया जा रहा है। एक तरह से देखा जाए तो साल 2001 में रिलीज हुई गदर के दूसरे पार्ट को एक नई कहानी के साथ दर्शकों के सामने परोसना आसान काम नहीं है, लेकिन अब यह फिल्म की रिलीज के बाद ही पता चल पाएगा कि इसमें डायरेक्टर अनिल शर्मा कितने कामयाब हो पाए। खैर, आपको बता दें दोस्तों की गदर एक प्रेम कथा फिल्म की कहानी ने जितना दर्शकों के दिलों को छुआ, वहीं इसके गाने भी बहुत पॉपुलर हुए थे। मैं निकला गड्डी लेकर और उड़ जा काले काबां टॉप पर रहे थे। वहीं मेकर्स ने 22 साल बाद gadar 2 के उड़ जा काले काबां का एक नया वर्जन रिलीज कर दिया है। उड़ जा काले काबां के नए वर्जन में एक बार फिर से sunny deol और amesha patel, tara singh और सकीना बनकर एक दूसरे के प्यार में डूबे हुए नजर आ रहे हैं। इनकी केमिस्ट्री देख यकीनन आप उन पर दिल हार जाएंगे। इसी के साथ ही उड़ जा काले कावा एक बार फिर से 22 साल पहले आई गदर एक प्रेम कथा की यादें ताजा कर दी हैं। sunny deol और amesha patel का रोमांटिक अंदाज एक बार फिर से बेहद पसंद किया जा रहा है। और आपको बता दें कि गदर एक प्रेम कथा के ओरिजिनल सॉन्ग उड़ जा काले कावा को उदित नारायण और अलका याग्निक ने अपनी आवाज से आइकॉनिक बना दिया था। वहीं नए वर्जन को मिथुन ने रिक्रिएट कर और भी अमेजिंग किया है।
ओरिजिनल सॉन्ग को उत्तम सिंह द्वारा क्रिएट किया गया था और गीत को आनंद बख्शी ने लिखा था। उड़ जा काले कावां का नया वर्जन रिलीज होते ही सोशल मीडिया पर छा गया और यूजर्स गाने को खूब पसंद कर रहे हैं और जमकर कमेंट भी कर रहे हैं। इस गाने को रिलीज होने के दो घंटे के भीतर ही 12 लाख से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं। लोग तारा और सकीना की मैजिकल केमिस्ट्री देखकर बहुत खुश हो रहे हैं। Gadar 2 की टीम में नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए भारतीय सेना के लिए फिल्म की स्क्रीनिंग भी रखी। रक्षा मंत्रालय के पूर्वालोकन समिति ने न केवल gadar 2 को हरी झंडी दी, बल्कि फिल्म के लिए प्रशंसा के सकारात्मक शब्द भी शेयर किए। और आपको बता दें कि भारत में किसी भी सेनालोकन समिति से अनुमति प्रमाण पत्र प्राप्त करना आवश्यक होता है। ऐसे में निर्माताओं ने फिल्म की एक विशेष स्क्रीनिंग आयोजित की और अधिकारियों से उन्हें जो प्रतिक्रियाएं मिली वो बहुत ही शानदार थी। रिपोर्ट के अनुसार रक्षा मंत्रालय की समिति ने बिना कोई मुद्दा उठाए फिल्म को मंजूरी दे दी है। लेकिन क्या आप फिल्म की रियल कहानी के बारे में जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि अनिल शर्मा कश्मीरी पंडितों के पलायन पर फिल्म बना रहे थे। वो राइडर शक्तिमान तलवार के साथ कई महीनों से इस फिल्म पर लगे हुए थे और कास्टिंग के लिए कई एक्टर्स से बात भी हो चुकी थी। अमिताभ और दिलीप कुमार लगभग राजी भी हो गए थे और उस फिल्म में एक सब प्लॉट की जरूरत थी। कश्मीर का एक लड़का और पाकिस्तान की लड़की की प्रेम कहानी माथा पच्ची चल ही रही थी और शक्तिमान और अनिल ने दुनिया की 100 बेस्ट लव स्टोरीज पढ़ी। इसी बीच दिन में शक्तिमान अनिल के पास पहुंचे और ब्रिटिश सेना में सैनिक boota singh की कहानी सुना डाली। भारत पाक बंटवारे के वक्त बूटा ने एक मुस्लिम लड़की जैनब की जान बचाई थी। दोनों को प्यार हुआ, शादी हुई, बेटी हुई, जो कि अब मुसलमान थी, इसीलिए उसे पाकिस्तान भेज दिया गया। boota singh को पाकिस्तान नहीं जाने दिया गया। जैनब के लिए वो गैरकानूनी तरीके से पाकिस्तान पहुंच जाता है, उसके परिवार वालों से मिलने की कोशिश करता है, पर जनाब घर वाले उसकी शादी उसके चचेरे भाई से करा देते हैं। इधर boota singh को पाकिस्तान में गैर कानूनी तरीके से घुसने के लिए पकड़ लिया जाता है। उसे बताया जाता है कि जैनब ने बूटा से की गई शादी को मानने से इनकार कर दिया है। इससे बूटा इतना दुखी होता है कि वो ट्रेन के आगे कूदकर अपनी जान दे देता है। अब यह कहानी अनिल शर्मा ने नेहरू जी की एक किताब में भी पढ़ रखी थी। उन्होंने सोचना शुरू कर दिया और शक्तिमान से कश्मीर वाली पिक्चर ड्रॉप करने को कहा। अब उन्हें इस कहानी पर पिक्चर बनानी थी। अनिल ने 20 मिनट का समय लिया और एक मुकम्मल कहानी के साथ आ गए, पर एक ट्विस्ट के साथ। वो ट्विस्ट उनके दिमाग में आया। रामायण में राम सीता को लेने लंका में जाते हैं। यहां फर्क इतना होता है कि तारा सिंह सकीना को लेने पाकिस्तान जाता है, वो भी अपने बेटे के कहने पर। शक्तिमान ने स्क्रीन प्ले पर काम किया और स्क्रिप्ट स्टूडियो को सुनाई गई। उन्हें कहानी पसंद आई और sunny deol को नैरेट की गई। उन्होंने भी हां कर दी। और जब इस स्क्रिप्ट को अमरीश पुरी को दिया गया तो वो भावुक हो गए और उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। ऐसा ही कुछ आनंद बख्शी के साथ भी हुआ।
अनिल उन्हें पिक्चर सुना ही रहे थे। वो ढाई घंटे के निर्देशन में कई बार वॉशरूम गए थे। सभी को लगता है सिगरेट पीने गए होंगे, पर वो अपने आंसू छुपाने के लिए बार बार उठकर जाते थे। खैर, बात करें फिल्म gadar 2 की तो सनी और अमीषा के साथ साथ utkarsh sharma भी इस फिल्म में अहम भूमिका में होंगे और फिल्म का टीजर और एक गाना पहले ही लॉन्च किया जा चुका है, जिन्हें दर्शकों का खूब प्यार मिला है। और अब ये फिल्म 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। तो दोस्तों, gadar 2 को देखने के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हो, नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और साथ ही इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।